नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका विपिन वेब एकेडमी में। दोस्तों आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ, आपका जो है वीडियो की टाइम ड्यूरेशन हमेशा जो है ज़्यादा हो जाती है। मैं कोड लिख लिखता हूँ तो तो जो कोड है ऑलरेडी मैंने लिखा हुआ है, मैं आपको रिज़ल्ट दिखाऊंगा और कोड को समझा दूंगा, वही चीज़ें आपको लिखनी पड़ेगी, ठीक है, अपने बैकएंड में। तो एक्चुअली ये देखिए यहाँ पे आ, क्या किया है कि यहाँ पे मैंने कुछ नाम डिफाइन किए हुए हैं और आज का जो हमारा टॉपिक है इसे शॉर्ट किस तरह से बना सकते हैं, एक्सेंडिंग या डिसेंडिंग, इसके अकॉर्डिंग जो है आपको करना है वो कर सकते हैं, लेकिन वो कोड के थ्रू नहीं, आप ड्रैग ड्रॉप करके करना है आपको। तो इसको बोलते हैं, आज का हमारा जो टॉपिक है वो किस तरह से हम अपने एलिमेंट को Sortable बना सकते हैं, ठीक है। तो देखिए जैसे ये राहुल है, अजय है, अमित है, राजेश है, ठीक है। तो जैसे कि आ, मैं ए ए को एक तरफ, बी बी को, या फिर जो नाम है उसके अकॉर्डिंग रखना चाहता हूँ। जैसे मैं ए है तो ए को टॉप पे रखना चाहता हूँ तो ड्रैग करके टॉप पे रख दिया, फिर उसके बाद अमित को रख लिया, ठीक है, यहाँ पे ड्रैग करोगे, फिर उसके बाद राजेश है ही मतलब, फिर उसके बाद केशव, ठीक है, फिर उसके बाद किरण को ऊपर कर देते हैं और पवन को नीचे कर देते हैं। वैसे आप ड्रैग ड्रॉप दोनों कर सकते हो जहाँ आप करना चाहते हो, ठीक है। मैंने देखिए यहाँ पे कर लिया। तो ये किस तरह से मैंने किया, आप चाहो तो इसको सबसे नीचे रख सकते हो, आप जो मर्जी चाहे वो नाम आप ऊपर नीचे अप डाउन कर सकते हो, देख रहे हो यहाँ पे। तो इसको बोलते हैं हम किस तरह से शॉर्ट कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने क्या किया, बहुत ही सिंपल है ये चीज़ें। अगर मैं लिखता, आपको लिख के बताता या टाइप करता तो देख रहे हैं ये कोड इतना लिखने में आपकी वीडियो पंद्रह मिनट हो जाती है, ठीक है। तो मैं आपको सिंपल सा आपको समझा देता हूँ। देखिए मैंने जो है यूआई लिया, ठीक है, मतलब अनऑर्डर लिस्ट, ठीक है, अनऑर्डर लिस्ट मैंने लिया यहाँ पे। और सबसे पहले यहाँ पे एक आईडी ली Sortable, जो कि हम सीएसएस के थ्रू जो है इसको डिज़ाइन करेंगे। याद रहे जब हमने एलआई लिया है, जो क्लास हमने लिया है यूआई स्टेट डिफ़ॉल्ट, ये आपको देना होगा, ठीक है। जो JQuery थीम की जो है प्री डिफाइंड वैल्यू है, ये हमारी हमारा जो एट्रीब्यूट है वो देना पड़ेगा, ठीक है। ये हमारा तो एक्चुअली ये जो है लिस्ट आइटम जो है हमारा, ये स्पैन करके आपको देना होगा। स्पैन में आपको एक आइकन आइकन दोगे तो ये वाला आइकन, ये वाली डिज़ाइन बन के आएगी। तो U I hyphen icon hyphen U I icon आपको arrow white two hyphen N hyphen S देना होगा। तो इस तरह से ये डिज़ाइन जो है ऑटोमेटिक बन के आएगा, ये थीम का है, ठीक है। और फिर उसके बाद उसके बाद स्पैन को क्लोज करके L I L I L I भी क्लोज करेंगे, लेकिन उसके पहले जो नाम आप दिखाना चाहते हैं दिखा सकते हैं। सारी चीज़ें क्लास में वही देंगे आपको, और यही क्लास हम हम एल आई में देंगे और जो स्पैन में है ये वाली क्लास देंगे, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये बन के आ जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ से ये वाला कट कर देता हूँ, पहला वाला, यहाँ मैंने कट किया, कंट्रोल एस, रिफ्रेश, तो आप देखेंगे Sortable जो था वो हट गया। दोबारा से अगर ये वाली चीज़ें यहाँ से भी हटा देता हूँ, बिकॉज ये जो हम यूज़ करेंगे यहाँ पे तो इससे ये वर्क करेगा। इसको यहाँ पे कॉपी, यहाँ से इसको मैंने हटा दिया, ठीक है। तो ये थीम का है प्री डिफाइंड, ठीक है। ये देख रहे हैं यहाँ पे ये हट गया राहुल, इसका कलर जो है चेंज हो गया, तो इसलिए मैं यहाँ पे ई कोड लिखता हूँ, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जो है आप जो थीम यूज़ करोगे उसके अकॉर्डिंग आप अकॉर्डिंग आप लिख सकते हो, लेकिन इस थीम का जो है यही है, तो हमने इसके अनुसार ये नाम रख लिया। अब सिंपल सा मैंने क्या किया, जो आईडी मैंने दिया है Sortable, यहाँ पे देख सकते हो ये Sortable है, इसका लिस्ट स्टाइल टाइप नन किया है, मार्जिन ज़ीरो यानी टॉप बॉटम लेफ्ट राइट से हमारा ज़ीरो पिक्सल हो जाएगा, पैडिंग ज़ीरो, विड्थ सिक्सटी पिक्सल, जो कि हमारा सिक्सटी पिक्सल ये कवर कर रहा है। Sortable लिस्ट आइटम जो होगा मार्जिन जो है zero, three pixel, three pixel, three pixel. Top इसमें हमारा जो होगा टॉप राइट बॉटम लेफ्ट, ठीक है, और पैडिंग ज़ीरो, पैडिंग लेफ्ट हमारा वन पॉइंट फाइव ई एम है, font size one, one point four E M, E M है और हाइट एटीन पिक्सल मैंने रख दिया है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग ये यहाँ पे ये आ रहा है सारी चीज़ें। फिर Sortable लिस्ट आइटम में हमारा स्पैन है ये, तो स्पैन का पोजीशन हमारा एब्सोल्यूट कर दिया है, मार्जिन लेफ्ट कर दिया है, left minus one point three M, तो उसके अकॉर्डिंग ये जो है जो है हमारा लेफ्ट में चला गया है, मार्जिन लेफ्ट, इसका ये लेफ्ट चला गया है हमारा मार्जिन, और इस तरह से यहाँ पे इतना दिख रहा है। तो अब सिंपल सा जब हम कोड लिखेंगे JQuery का, वो JQuery का कोड ये है कि डॉलर फंक्शन, हमारा जो डॉलर होगा फंक्शन के अंदर, यानी हमारा dollar function parenthesis open close, फिर करली ब्रैकेट के अंदर हमारा डॉलर Sortable, Sortable हमारा क्या करेगा, ये फिक्स वैल्यू है इनकी हमारी, ठीक है। तो हमारा ये फिक्स हमारा जो है आ, कोड है, इसको आपको लिखना पड़ेगा, JQuery का है, ठीक है, प्री डिफाइंड। तो Sortable करोगे तो ये सॉर्टेबल हो जाएगा, उसके अकॉर्डिंग आप ड्रैग ड्रॉप कर सकते हो। लेकिन सेकेंड Sortable है डिसेबल सिलेक्शन, जब ऐसे हम क्लिक करते हैं तो सेलेक्ट हो जाता था तो पहले, तो ये जो सिलेक्शन है, सेलेक्ट वाला चीज़ें हैं वो डिसेबल कर दिया गया। यहाँ पे डिसेबल सिलेक्शन करोगे तो हम जब सेलेक्ट करेंगे कोई चीज़ या क्लिक करके उठाएंगे तो सेलेक्ट नहीं होगा, सीधे जो है ड्रैग ड्रॉप होने लगेगा या Sortable में होने लगेगा। यहाँ पे ड्रैग करेंगे तभी आ रहा है, लेकिन जब हम यहाँ पे कोड लिखेंगे तो Sortable लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम जो है एलिमेंट को अपने ब्राउज़र में Sortable बना सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video, have a nice day.